लेहरों से डरकरनों का कभी पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। इन्हीं पंक्तियों के साथ मैं आदर्श कुमार, गणी तद्यापक, राज के उच्च विदाले अगसो जीन, आज के कारेकरम में आपका हार दिक स्वागत करता हूँ। जैसा कि हम सभी जानते हैं, कोरोना में हमारी के कारन विदाले नहीं लगपा रहे और हमें कुछ समय तक ओनलाइन काम करना है। हमारी हरियाना सरकार, SCRT और आपके अध्यापक पूरा प्रयास कर रहे हैं, आपके बढ़ाई में कोई विबाधा ना आए और हम पूर आशा रखते हैं कि हम अपने प्रयास से आपको आगे बढ़ने में पूरी सहायता करेंगे। आप अपने साथ नोटबुक और पैन लेकर बैठी और जो भी आपको वीडियो में बताया जाता है उसे साथ-साथ करने का प्रयास करेंगे। आज हम गणित की कच्छा लेंगे, इसी के साथ आप आज का वीडियो देखिए। हमने गुननखंडों के बारे में पढ़ा है, आईए एक बार उसकी दोराई करते हैं। क्या आप अठारा के गुननखंड कर सकते हैं। इसके लिए हमें उन संख्याओं को ग्याद करना है, जिन संख्याओं की गुना से अठारा आ सकता है। क्या आप वेसंखहें बता सकते हैं? स्वीटी ने जवाब दिया 1 गूणा 18 अठारा होता है 2 गूणा 9 बराबर 18 3 गूणा 6 बराबर 18 6 गूणा 3 बराबर 18 9 गूणा 2 बराबर 18 और 18 गूणा 1 बराबर 18 होता है यानि अठारा के गुननखन ए, दो, तीन, छे, नो और अठारा है और यह बिल्कुल सही जवाब है आईए हम देखते हैं अब तक हमने जो सीखा है उसमें किन बातों का हमें ध्यान रखना है सबसे पहली बात, एक संख्या का गुननखन उस संख्या का पुर्ण विभाजक होता है कहने का मतलब किसी भी संख्या का गुननखन उस संख्या को पूरा-पूरा भाग करता है प्रतेग संख्या स्वयम का एक गुननखंड होती है और एक प्रतेग संख्या का गुननखंड होता है दी हुई संख्या का प्रतेग गुननखंड उस संख्या से छोटा या उसके बराबर होता है प्रतेग संख्या अपने प्रतेग गुननखंडों का एक गुनज होती है उस संख्या से बढ़ाया उसके बराबर होता है। परतेख संख्या स्वयम का एक गुनज है। हमें इन सभी महत्वपुन बातों को याद रखना है। गुननखंड और गुनज के बारे में हमने भाग एक में पढ़ा था। आईए अब हम आगे सीखते हैं। सारव गुननखंड या common factors किसे कहते हैं। आज हम यह सीखेंगे। सबसे पहले आपको याद रखना है। सारव गुननखंड को हम साजा गुननखंड या उभैनिष्ट गुननखंड भी कहते हैं। गुननखंड के बारे में आप अच्छी तरह जानते हैं। आईए। अब हम सारव गुननखंड ग्याद करते हैं। हमें 20 और 28 के सारव गुननखंड ग्याद करने हैं। सबसे पहले हम 20 के गुननखंड ग्याद करेंगे। वे संख्याएं, जिनको गुना करने पर हमें 20 प्राप्त होता है, सभी संख्याएं 20 की गुननखन हैं। एक गुना 20 बराबर 20, दो गुना 10 बराबर 20, चार गुना 5 बराबर 20, पांच गुना 4 बराबर 20, 10 गुना 2 बराबर 20 और 20 गुना 1 बराबर 20 है हम कह सकते हैं 20 के गुननखन 1, 2, 4, 5, 10 और 20 है अब हम 28 के गुननखन ग्याद करते हैं 1 गुना 28 बराबर 28 2 गुना 14 बराबर 28 4 गुना 7 बराबर 28 हम कह सकते हैं कि 28 के गुननखंड एक, दो, चार, साथ, चोधे और अठाइस हैं किसी भी संख्या के गुननखंड उस संख्या को पूरा-पूरा भाग करते हैं आप विभाज्यता के नियमों का प्रयोग करके भी किसी भी दी हुई संख्या के गुनुनखंडों को ग्याद कर सकते हैं अब हमें सारव गुनुनखंड ग्याद करने हैं हम वे गुनुनखंड देखेंगे जो दोनों संख्याओं में हैं सबसे पहले देखिए एक, दो और चार ऐसे गुननखंड है जो 20 के गुननखंड भी हैं और 28 के गुननखंड भी हैं हम कह सकते हैं कि 20 और 28 के सारू गुननखंड एक, दो और चार हैं तो आप समझ भी गए होंगे कि सारू गुननखंड या साजा गुननखंड या उभेनिष्ट गुननखंड जिन्हें हम इंगलिश में common factors कहते हैं वे गुननखंड हैं जो दी हुई 2, 3 या 4 सभी संख्याओं में होते हैं आईए कुछ और उधारों से हम इने करते हैं अब हमें 15 और 25 के सारू गुननखं या common factors ग्याद करने हैं सबसे पहले हम देखते हैं 15 के गुननखं कौन कौन से हैं 1 गुना 15 पंदरा होता है 3 गुना 5 बराबर 15 5 गुना 3 बराबर 15 और 15 गुना 1 बराबर 15 यानी हम कह सकते हैं कि ये वो संख्याए हैं जिन की गुना से हम 15 घ्याद कर सकते हैं उसके बाद हम 25 के गुननखं ग्याद करेंगे एक गुना पत्चीस बराबर पत्चीस पांच गुना पांच बराबर पत्चीस और पत्चीस गुना एक बराबर पत्चीस पंद्रह के गुननखन हमारे पास एक तीन पांच और पंद्रह हैं पत्चीस के गुननखन हमारे पास एक पांच और पत्चीस हैं अब हमें ऐसे गुन्खन देखने हैं जो दोनों संख्याओं में आते हैं सबसे पहले देखिए एक पांच हम कह सकते हैं 15 और 25 के सारव गुन्खन एक और 5 है अब हमें 35 और 50 के सारव गुन्खन ग्याद करने हैं सबसे पहले हम देखते हैं 35 किन संख्याओं की गुना से प्राप्थ हो सकता है एक गुना 35 बराबर 35 पांच गुना 7 बराबर 35 साथ गुना 5 बराबर 35 और 35 गुना 1 बराबर 35 अब हम 50 के लिए देखेंगे किन संख्याओं की गुना से 50 प्राप्थ होता है एक गुणा पचास बराबर पचास, दो गुणा पचीस बराबर पचास, पांच गुणा दस बराबर पचास, और दस गुणा पांच बराबर पचास, पचीस गुणा दो भी हमारा पचास के बराबर होता है, और पचास गुणा एक बराबर पचास, हम कह सकते हैं कि 35 के एक, दो, पाँच, दस, पत्चीस और पचास हैं। हमें ऐसे गुननखन देखने हैं जो हमारे पास दोनों संख्याओं में हैं। एक, पाँच हम कह सकते हैं कि 35 और पचास के सारव गुननखन एक और पाँच हैं। अब हम देखते हैं यदि हमें तीन संख्याओं दे हुई हैं तो हम सारव गुननखन या कोमन फैक्टर कैसे ग्याद करेंगे। दो संख्याओं की तरह सबसे पहले हम तीनों संख्याओं के गुननखन ग्याद करेंगे। सबसे पहले हम चार के लिए गुननखन ग्याद करेंगे ऐसी संख्याएं जिनकी गुना से हमें चार प्राप्त होता है उसके बाद आठ के लिए हम ऐसी संख्याएं ग्याद करेंगे जिनकी गुना से हमें आठ प्राप्त होता है ऐसी सभी संख्याएं इनकी गुननखन है उसके बाद 12 के लिए 1 गुणा 12 बराबर 12 है 2 गुणा 6 बराबर 12 है 3 गुणा 4 बराबर 12 है 4 गुणा 3 बराबर 12 है 6 गुणा 2 बराबर 12 है 12 गुणा 1 बराबर 12 है और हम देखते हैं 4 के गुणनखन 1, 2 और 4 है 8 के गुणनखन 1, 2, 4 और 8 है 12 के गुननखंड 1, 2, 3, 4, 6 और 12 है अब हम देखेंगे ऐसे कौन से गुननखंड है जो तीनों संख्याओं में है 1, 2, और 4 तीनों संख्याओं के गुननखंड है हम कह सकते हैं 4, 8 और 12 के सार्व गुननखंड 1, 2, 4 और 8 है आईए एक और उधारन के द्वारा हम तीन संख्याओं के सार्व गुननखंड या कोमन फैक्टर्स को निकालना सीखते हैं हमारे पास 5, 15 और 25 दिया हुआ है हमें इसके सार्व गुननखंड ज्याद करने हैं सबसे पहले हम देखते हैं 1 गुना 5 बराबर 5 होता है और हम कह सकते हैं 5 गुना 1 भी 5 के बराबर है और हम यहां देखते हैं 1 और 5 दुबारा रपीट होता है इसलिए हम उसे दुबारा नहीं लिखेंगे उसके बाद हम 15 के लिए देखते हैं 1 गुना 15 बराबर 15 है 3 गुना 5 बराबर 15 है यदि इससे आगे हम चले 5 गुणा 3 भी 15 के बराबर होता है और 15 गुणा 1 भी 15 के बराबर होता है जिसमें हमारी सिंख्यें रिपीट होती हैं इसलिए हम उन्हें केवल एक बार ही लिखेंगे एक गुणा 25 बराबर 25 पांच गुणा 5 बराबर 25 इससे आगे हमारे पास 25 गुणा 1 बराबर 25 हो सकता है परन्तु एक और 25 हमारे पास पहले आ चुके हैं इसलिए दोबारा इन्हें लिखने के आवस्चक्ता नहीं है अब हम इनके गुणन खंड यदि देखें तो हम देखते ह पांच के गुणन खंड एक और पांच है 15 के गुणन खंड एक तीन पांच और पंदर है 25 के गुणन खंड एक पांच और पच्चिस है अब हमें ऐसे गुणन खंड देखने हैं जो तीनो संख्याओं के गुणन खंड है आप देख सकते हैं एक तीनो संख्याओं का गुण गुननखंड है उसके बाद 5 भी तीनों संख्याओं का गुननखंड है हम कह सकते हैं 5 15 है और 25 के सार्व गुननखंड एक और 5 है आईए अब हम सार्व गुनज यानि कोमन मल्टीपल ग्याद करना सीखते हैं ऐसे गुनज जो दी हुई संख्याओं में दोनों जगए हो यदि हमारे पास तीन संख्याओं है तो तीनों में हो वे हमारे सार्व गुनज होते हैं 6 और 8 हमें दिया हुआ है सबसे पहले हम 6 के गुनज लिखेंगे 6 को 1 से गुना किया 10 है 6, 6 को 2 से गुना किया 11 है इसी परकार हमें दी हुई संख्याओं आप देख सकते हैं गुनज के रूप में प्राप्त होंगी उसके बाद हम 8 के गुनज लिखेंगे पहला गुनज 8 उसके बाद 16, 24 और इस परकार हमें आगे गुनज ग्यात होते रहेंगे अब हम वे पर्थम तीन गुनुज ग्यात करने हैं और जो दोनों में होंगे वे हमारे सारो गुनुज होंगे। 24, 48, 72 इस प्रकार हम देख सकते हैं 24, 48 और 72 हमारे पास पर्थम तीन सारो गुनुज हैं। यदि हम 24 का पहाड़ा आगे लिखें तो वो हमारा चोथा सारो गुनुज होगा। उसके बाद पांचवा इस प्रकार हम आगे सारो गुनुज ग्यात कर सकते हैं। 12 और 18 के लिए सबसे पहले हम 12 के गुनुज लिखेंगे उसके बाद 18 के गुनुज लिखेंगे। आप उपर वाले उदहरन में और इसमें देख सकते हैं कि हम आगे कितने भी गुनुज ग्यात कर सकते हैं उनका कोई भी अंक नहीं है। हमें जितने सारो गुनुज ग्यात करने हैं उसी के हिसाब से हम उनके कुछ गुनुज लेंगे। अब हम देखेंगे कि इन में ऐसे कौन से गुणज हैं जो दोनों संख्याओं के गुणज हैं। सबसे पहले 36, उसके बाद 42 और उसके बाद 108 तो प्रत्म तीन जो गुणज होंगे वो सारव गुणज हमारे पास 36, 72 और 108 होंगे। अब हम देखते हैं सह अभाद्जे संख्याओं कैसे ग्याद करते हैं। क्या संख्याओं 18 और 35 सह अभाद्जे हैं। सबसे पहले हम 18 और 35 के गुणन खंड ग्याद करेंगे। 18 के ऐसे गुणन यानि गुणा के टुकडे ग्याद करेंगे जिनसे हमें 18 प्राप्त होता है और ऐसी संख्या हैं आपके सामने हैं तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास 1, 2, 3, 6, 9 और 18 18 के गुणनखन हैं उसके बाद हम 35 के गुणनखन ग्याद करेंगे 35 के हमारे पास गुणनखन एक, 5, 7 और 35 हैं अब हम देखेंगे कि दोनों में सारव गुणनखन या साजा गुणनखन जिसे हम कॉमन फैक्टर्स कहते हैं वो सिरफ एक है अब तक आप समझ चुके होंगे, दो संख्याएं जिन में केवल एक ही सारव गुणनखन या कोमन फैक्टर होता है इन्हें हम से अभाजे संख्याएं या को प्राइम नंबर्स कहते हैं 18 और 35 से अभाजे संख्याएं हैं क्योंकि इनका सारव गुणनखन केवल एक है अब आपको स्वेम करना है, सारव गुणनखन ग्याद कीजिए, आपके पास दो भाग दिये हुए हैं उसके बाद आपको प्रथम चार सारव गुणनखन ग्याद करने हैं सारव गुणनखन ग्याद करें इसमें आपको तीन-तीन संख्याएं दी गई हैं और आपको बताना है दी हुई संख्याओं में कौन सी संख्याएं सहवाजय संख्याएं हैं आज के लिए नहीं